Hello students, you watching Easy Mech for you. Engineering mechanics के लेक्चर में आपका स्वागत है। आज का वीडियो भी ट्रस से रिलेटेड होगा। जैसा पिछला वीडियो भी ट्रस से न्यूमेरिकल्स कर रहे थे ट्रस पर, इस वीडियो में न्यूमेरिकल्स करेंगे। आज भी मेथड ऑफ जॉइंट पर एक क्वेश्चन रह गया था, उसे पूरा करेंगे। नेक्स्ट वीडियो हम लोग मेथड ऑफ सेक्शन पर करेंगे। तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सारे क्वेश्चन जो है वो गेट और पीएसयू में आए हुए हैं। वो क्वेश्चन मैं आपको दे के सॉल्व करता हूँ, ठीक। तो एक क्वेश्चन रह गया तो उसको सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन की ओर तो बढ़ते हैं। और अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा पिछला वीडियो देखकर, तो यहाँ कॉन्सेप्ट 100% श्योर कर रहा हूँ, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। नहीं होगा फिर भी डाउट होगा तो फिर भी कमेंट सेक्शन में आके पूछ लीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन आपका ये रहा, ये क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, ठीक है। तो क्वेश्चन में आप पढ़ लीजिए क्वेश्चन को। अब हम क्या करें, फिगर के थ्रू समझाते हैं। फिगर आपका ऐसा दिया रहेगा। तो क्वेश्चन में क्या कहा था कि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लगा हुआ है ईएफ के ऊपर, एक तरफ हिंज सपोर्ट है, एक तरफ रोलर सपोर्ट है, सॉरी या रोलर सपोर्ट है या हिंज सपोर्ट है। एल डिस्टेंस है, सबका लेंथ एल है, ठीक। और सीडी पर जो फोर्स लग रहा है वो आपको फाइंड करना है। बात क्लियर हो गया, बस क्वेश्चन में यही कहा, ठीक। तो ये ऑप्शन दिया हुआ है, जिनसे सॉल्व हो रहा है वो वीडियो को पोज करके सॉल्व करिए, जिनसे सॉल्व नहीं हो पाएगा हमारा वीडियो को देखिए और सॉल्व हो जाएगा जिनसे तो आंसर मिलाइए। देखिए यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है, इसका मतलब क्या हुआ आपका कि सारे पॉइंट पर सेम फोर्स अप्लाई हो रहा है हर एक पॉइंट पर, क्लियर। अब लेकिन अगर हम लोग इसका फोर्स अगर फाइंड करने चले हम लोग, तो कहाँ दिक्कत आएगा? दिक्कत ये आएगा कि हम लोग सारा फोर्स पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड फाइंड नहीं करते, इसको पॉइंट लोड में कन्वर्ट करते हैं। अब पॉइंट लोड में कन्वर्ट कैसे करेंगे कि देखिए टोटल डिस्टेंस कितना एल है, तो ये भी एल हो गया आपका डिस्टेंस, ठीक। पॉइंट लोड मतलब कि बीचों बीच वो लोड लग जाएगा, इस पॉइंट पर ही वो लोड लग गया, ठीक है, पॉइंट लोड। अब इसका फोर्स का वैल्यू कितना होगा, तो क्या करेंगे, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड का वैल्यू कितना है, अगर P दिया हुआ है, ठीक है, अगर टोटल P लग रहा है, P टोटल जगह लग रहा है और ले, लेंथ L है, तो ये क्या हो जाएगा, पॉइंट लोड PL हो जाएगा। बात क्लियर हो गया। और हर एक पॉइंट पर P लोड लग रहा है, ओके, और डिस्टेंस इसका L है, तो हो जाएगा P इंटू एल, तो ये पॉइंट लोड बन गया। और ये कहाँ लगेगा, अगर L डिस्टेंस है तो ये भी L बाई टू हो जाएगा और ये भी L बाई टू हो जाएगा। बात क्लियर हो गया। चलिए अब देखिए ये क्या लगा हुआ है, रोलर सपोर्ट, और ये क्या है, हिंज सपोर्ट। सबसे पहले रिएक्शन फाइंड करेंगे। पहला दिमाग में क्या आना चाहिए, रिएक्शन फाइंड करना है, अगर रिएक्शन को जरूरी है, ठीक है। तब देखिए ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर कौन सा फोर्स लगेगा, वर्टिकल फोर्स लगेगा, इसका नाम देते हैं वी ए, और यहाँ भी क्या हो जाएगा, वर्टिकल फोर्स हो जाएगा वी वी। हॉरिजॉन्टल फोर्स लगेगा पर इसको हम लोग क्या करें, जीरो हो जाता है उसका वैल्यू, से इसको नेग्लेक्ट करके चलते हैं, हम लोग सिमेट्रिकल फोर्स लगा देंगे, ठीक है। यहाँ पर हॉरिजॉन्टल फोर्स भी लगेगा लेकिन इसको लेके नहीं चलेंगे क्योंकि इसका वैल्यू जीरो हो जाता है, ठीक है। क्लियर हो गया, वो बाद में दिक्कत कर जाएगा, इसलिए हम लोग क्या करते हैं नॉर्मली इसी को लेके चलते हैं, वर्टिकल फोर्स लगा लेंगे। जब भी ट्रस का क्वेश्चन आएगा ये ख्याल रखेगा, हम लोग वर्टिकल फोर्स लगाएंगे पक्का, ठीक है, चाहे वो हिंज सपोर्ट है और वर्टिकल और रोलर सपोर्ट दिया हुआ तो क्लियर। तो अब देखिए कंडीशन क्या बनता है कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, रिएक्शन फाइंड करेंगे, ठीक है, फाइंड रिएक्शन फोर्सेस, ठीक। अब देखिए अगर हम लोग sigma F Y equal to zero कर दें, summation of F Y equal to zero, तब केस में क्या होगा कि कौन कौन हॉरिजॉन्टल, कौन वर्टि-, कौन कौन वर्टिकल फोर्सेस है, ये वर्टिकल फोर्सेस है ऊपर की ओर लग रहा है, पॉजिटिव ले लेते हैं, ये भी ऊपर की ओर लग रहा है, पॉजिटिव हो गया, और ये नीचे की ओर लग रहा है पी एल, तो माइनस हो गया पी एल, और समेशन इक्वल टू जीरो तो ये क्या हो गया जीरो, तो क्या हो गया V A plus V B equal to P L. ये क्लियर हो गया, ये आपका पहला पॉइंट आ गया। अब सेकेंड केस क्या करना है कि देखिए क्या फाइंड हो गया हमारा, क्या ये वैल्यू आ गया, वी ए का वैल्यू आ गया, वी बी का वैल्यू आ गया, पी एल गिवन है नहीं, अननोन है। अब दूसरा केस में क्या करना है, सेकेंड निंजा टेक्निक लगाना है। क्या निंजा टेक्निक लगना चाहिए आपका, निंजा टेक्निक ये लगना चाहिए कि अब हम लोग क्या लगाएंगे, मोमेंट लगाएंगे। क्या लगाएंगे, मोमेंट फाइंड करेंगे। सेकेंड क्या होगा, मोमेंट फाइंड करेंगे, फाइंड मोमेंट, मोमेंट फाइंड करेंगे। अब कैसे मोमेंट फाइंड करेंगे, देखिए किसी एक पॉइंट को उठाएंगे, चाहे ये पॉइंट ले चाहे ये पॉइंट ले, तो सबसे पहले ए पॉइंट पर लेते हैं moment. Moment at point A, sigma M A equal to zero, ठीक है। अब जीरो हो गया तो अब क्या क्या बचा, कौन सा मोमेंट क्या होता है, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। तो फोर्स कौन सा है, ये फोर्स लग रहा है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है इसका, परपेंडिकुलर, ये परपेंडिकुलर, इसका डिस्टेंस कितना है, L L L, total distance कितना हो गया, इतना पॉइंट तक आते तो कितना डिस्टेंस हो जाएगा, थ्री एल हो जाएगा। क्या हो गया, V V into three L. अब क्या कंडीशन आता है कि अब यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ रहा है, और प्रॉब्लम वो प्रॉब्लम है कि हम लोग पॉजिटिव साइन लेंगे कि नेगेटिव साइन लेंगे? तो हम लोग देखिए कंसिडर करते हैं कि जो एंटी क्लॉकवाइज है उसको हम लोग पॉजिटिव लेंगे और जो क्लॉकवाइज है उसको नेगेटिव लेंगे। क्लियर हो गया ये कंडीशन। अब देखिए इसको हम लोग फिक्स करके रखे हैं। अब देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको ऐसे मूव करा रहे हैं, तो कैसे मूव कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है या ऑफकोर्स एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है। जब एंटी क्लॉकवाइज कर रहा है तो क्या हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो plus V V into three L. बात क्लियर हो गया। अब देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, पी एल। पी एल यहाँ पर फोर्स लग रहा है, ठीक है, इसको फोर्स में कन्वर्ट कर दिया लोड को, ठीक है, तो पी एल हो गया। तो पी एल से डिस्टेंस कितना है, ये तो एल है और ये एल बाई टू है, तो L plus L by two हो जाएगा, पहला क्या हो जाएगा। अब देखिए ये ऐसा है, यहाँ लग रहा है। यहाँ एक बच्चा का क्वेश्चन था, ठीक है, वो कमेंट सेक्शन में पूछा कि सर ये बताइए कि मतलब लोड यहाँ लग रहा है तो हम लोग यहाँ पर कैसे लगा रही, तो परपेंडिकुलर कैसे हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, ये यहाँ कैसे आ गया। तो छोटा सा क्वेश्चन था, कोई बड़ा इशू नहीं था, लेकिन फिर भी समझा देता हूँ कि देखो ये ट्रांसमिसिबिलिटी थ्योरम से हम इसको क्या किया, यहाँ तक लेते आ गए, ठीक है, वही प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसमिसिबिलिटी रहता है, इसलिए हम लोग पढ़े थे स्टार्टिंग में, ठीक है। तो ये छोटा मोटा क्वेश्चन है, आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए जब पीएल को हम लोग क्या किए, यहाँ तक लेकर आए इस जगह पर, तो अब क्या हुआ, टोटल डिस्टेंस कितना हो गया, अ, और ये क्या हो रहा है, देखिए एक मिनट, यहाँ फिक्स है और जब ऊपर से फोर्स आ रहा है क्लॉकवाइज मूव कर रहा है, और क्लॉकवाइज क्या बताया तभी हम, नेगेटिव होगा, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर कौन साइन होगा, नेगेटिव। क्लियर हो गया। पीएल और डिस्टेंस कितना है, ये हो गया फोर्स पीएल, और डिस्टेंस कितना हो जाएगा, L plus L by two हो जाएगा, distance L plus L by two हो गया, क्लियर। और ये तो जीरो ही हो जाएगा, जिस पर मोमेंट निकालते हैं उसका पॉइंट तो जीरो हो जाएगा क्योंकि डिस्टेंस तो है नहीं, तो ये हो गया आपका इक्वल टू जीरो। अच्छा समझिएगा, नहीं क्लियर होगा तो फिर पूछिएगा कमेंट सेक्शन में। ये क्या हो गया, V V three L into V B minus P L, ये क्या, क्या हो जाएगा, थ्री एल बाई टू हो जाता है, equal to zero, three L V B equal to P L square, three P L square by two, three L कटा, थ्री कटा, ये कटा, बचे क्या, V V equal to P L by two, ये आ गया पी एल बाई टू, ये आपका निकल गया वी वी का वैल्यू। बात क्लियर हो गया। नेक्स्ट पहला ये इक्वेशन आया था V A plus V B equal to P L तो वी बी का यहाँ का वैल्यू निकल के तो पुट कर सकते हैं। वी ए का वैल्यू निकाल सकते हैं यहाँ से। फ्रॉम इक्वेशन फ़र्स्ट लेके वी ए वी बी का वैल्यू क्या था? P L by two equal to P L हो जाएगा। अब वी ए इक्वल टू क्या हो जाएगा? P L minus P L by two one minus one by two क्या हो जाएगा? हाफ़ ही हो जाता है। क्या हो जाएगा? पी एल बाई टू तो वी ए और वी बी का वैल्यू आपका आ गया। क्लियर हो गया? अब थर्ड केस क्या करना है? अब हम लोग पॉइंट लोड निकालेंगे। जहाँ का रिक्वायर्ड है, वहाँ का पॉइंट लोड निकालेंगे। हमको रिक्वायर्ड क्या सी डी है? तो चाहे डी को उठाए, चाहे सी को उठाए सी को उठाते हैं हम लोग। ठीक है, यहाँ का पॉइंट लोड निकालेंगे। ठीक तो अब देखिए आप क्वेश्चन के बढ़ते हैं। तो थर्ड स्टेप आपको वही करना है कि मान लीजिए आपको सी डी फाइंड करने बोल रहा है, अब थर्ड अब उस पर अब मेन पॉइंट पर आ जाइए, क्या फाइंड करना क्या है? रिएक्शन निकले, सब कुछ निकल गया थर्ड स्टेप आपको क्या होगा कि फाइंड क्या करना है। ठीक है थर्ड स्टेप क्या होगा, फाइंड क्या करना है। ठीक है, अगर सी डी फाइंड करना है तो फिगर में देखिए सी डी किधर है, सी डी इधर है। तो सी डी में हम अगर कुछ फाइंड करना है तो कौन सा मेथड ऑफ़ जॉइंट से क्या सॉल्व करें, मेथड ऑफ़ जॉइंट्स। तो मेथड ऑफ़ जॉइंट में क्या क्लियर करना है कि मेथड ऑफ़ सेक्शन में ये क्लियर करना है कि जो फाइंड करना उसे एक लाइन टच करके पास करेंगे। और मेथड जॉइंट में क्या करना है कि जो हमको फाइंड करना है जैसे सी, ठीक है, या डी, सी डी जो फाइंड करना है सी लेंगे चाहे डी लेंगे। तो सबसे पहले बढ़िया वो सी होगा क्योंकि जो गिवन डाटा उसका करीबी होना चाहिए, जो वैल्यू दिमाग में क्या बैठाना है, जो गिवन डाटा है, जो गिवन डाटा क्या है, ये सब गिवन हो गया आपका, तो इसे करीबी होना चाहिए, ठीक है। चाहे ये भी करीबी, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, ये करीबी ले लेते हैं, ठीक, क्योंकि यहाँ पर देख रहे हैं कि एक लाइन आ रहा है, यहाँ पर एक कॉम्प्लिकेटेड बन जा रहा है, एक ये भी देखिए अननोन डाटा बढ़ना नहीं चाहिए, ऐसा पॉइंट उठाइए कि जिसमें अननोन डाटा कम हो और दूसरा बात जो गिवन डाटा उसका बहुत करीबी हो, उससे कॉन्टेक्ट में हो, ठीक है। तो चलिए उठाते हैं, सी लेते हैं, जॉइंट सी लेते हैं, taking joint C, C joint लिए, सी ऐसे ऐसा बन रहा है। अब देखिए जो जो फाइंड करना है, सी जॉइंट में क्या क्या आ रहा है, ये आ रहा है, ये आ रहा है, तीन पॉइंट आया। तो अब कंडीशन अब क्या करना है आपको, देखिए क्या कंडीशन करना है कि जो जो पॉइंट है ये ये तीनों आया। अब तीनों पर क्या करना है, कॉम्प्रेसिव फोर्स लगाइए चाहे टेंशन लगाइए, ठीक है, कॉम्प्रेशन चाहे टेंशन लगाइए। तो हम लोग क्या करें, कॉम्प्रेशन लगाते हैं, ये होगा कॉम्प्रेशन। इस फोर्स का क्या नाम हो गया, F E C, F E C, इसका क्या नाम हो गया, F C D, F C D, इसका क्या नाम हो गया, F A C, F A C. बात क्लियर हो गया। चलिए तो देखिए जब ये पॉइंट लगा, इस पर कौन सा लग रहा है, एफ ई सी लग रहा है, ठीक है, F E C, F C D, F A C, ये तीन लग रहा है और सब 90 डिग्री बन रहा है, ठीक है। अब सिग्मा एफ एक्स लेके चल रहे हैं, sigma F X equal to zero. Find क्या करना, सी डी फाइंड करना हमको। सी डी क्या वाई में आएगा, एफ वाई में वर्टिकली में आएगा, नहीं आएगा, तो सिर्फ इसमें आएगा। तो ये केयर क्या करना है, सी डी लेके चलेंगे, तो क्या हो जाएगा एफ सी डी, ये क्या उधर डायरेक्शन में नेगेटिव हो जाएगा, F A C equal to zero, तो F C D equal to F A C. Clear हो गया, ये इसके बराबर हो गया। क्या एफ ए सी दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ है। अब इसका एफ ए सी फाइंड करेंगे, एफ ए सी क्या हो जाएगा, जो एफ ए सी होगा वो एफ सी डी भी होगा, क्योंकि नो एक्सटर्नल फोर्स दिया हुआ है, ठीक है। चलिए अब पहला ख्याल आ गया कि हमको ए सी फाइंड करना होगा, तो यहाँ पर आपका ये गिवन दिया हुआ है, ठीक है। तो टेकिंग, टेकिंग जॉइंट ए सी ले रहे हैं, ए सी यहाँ पर क्या है, ये तो ले लिए थे, अब ए लेंगे, A joint, taking joint A, clear. जब ए जॉइंट ले तो इसमें क्या क्या लगेगा, कुछ ऐसा बन रहा है, ऐसा बनेगा और ऐसा बनेगा। तो वी ए दिया हुआ, वी ए ऐसे लग रहा है, ये भी दिया हुआ है, एफ ए सी ये दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ है। सेम इसमें भी कॉम्प्रेसिव लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, F A E, F A E. बात क्लियर हो गया, ए ई हो गया, क्लियर। और एंगल दिया हुआ है, नहीं एंगल तो नहीं दिया हुआ है। अब देखिए ये एल डिस्टेंस है, ये एल डिस्टेंस है, ठीक है। तो जब ये दोनों सेम रहेगा, ठीक है, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, एल बाई एल। अगर पाइथागोरस थ्योरम लगा रहे हैं, हम शॉर्टकट बता रहे हैं, आप पाइथागोरस लगा के आप फाइंड कर सकते हैं, पाइथागोरस थ्योरम लगा के एल बाई एल तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। और टेन तो सॉल्व करेंगे आप इससे तो आपका हो जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा, ठीक है।
क्योंकि टेन वन का वैल्यू टेन इनवर्स वन करेंगे तो फोर्टी फाइव हो जाएगा। देखिए बात क्लियर कर देते हैं, कंफ्यूजन होगा तो। Tan theta equal to L by L, तो ये तो कैंसिल हो गया, क्योंकि आपको फाइंड क्या करना है, ये एंगल इसके सीधा पी हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा बी, तो tan theta equal to P by B होता है, एल बाई एल है, तो ये क्या हो जाएगा tan theta equal to one हो गया, theta equal to tan inverse one equal theta equal to forty five degree, यानी क्या हो गया ये फोर्टी फाइव हो गया, क्या हो गया फोर्टी फाइव डिग्री हो गया, क्लियर। तो यहाँ क्या हो गया फोर्टी फाइव डिग्री। अब देखिए तो फाइंड करते हैं हम लोग, टेन कहाँ गया, sigma F Y equal to zero करते हैं, ठीक है। अब इसको एक, एक क्वेश्चन में इसी टाइम टेकन ले रहे हैं कि पूरा कॉन्सेप्ट इससे क्लियर हो जाना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन तो हार्ड भी आएगा थोड़ा, उस पर आप इसी तरह फॉलो कर करके फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। इसको वाई एक्सिस पर कर दीजिए, वाई एक्स एक्सिस पर, वाई एक्सिस पर ले जाएंगे इसको तो क्या हो जाएगा एफ ए ई, और इसको हम उठा के ले जाए उधर तो क्या हो जाएगा साइन फोर्टी फाइव, और इसको इधर कर देंगे तो क्या हो जाएगा F A E cos forty five degree, ठीक है। एफ ए सी पहले से यहाँ पर है, क्या हो जाएगा एफ ए सी, ठीक है। और क्या हो जाएगा वी ए लग रहा है, वी ए, ठीक, ये हो गया। अब सिग्मा एफ आई के क्या वैल्यू हो जाएगा, वाई डायरेक्शन कौन कौन लग रहा है, F A E sine forty five degree, ये भी ऊपर की ओर लग रहा है तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, V A equal to zero, तो F A E sine forty five degree equal to minus V A. अब वी ए का वैल्यू आपका आ चुका था, कहाँ था वी ए का value, P L by two, V equal to P L by two, तो क्या हो जाएगा F A E equal to minus P L by two by sine forty five degree, ठीक है। तो क्या हो जाएगा P L by two sine forty five degree, इसका वैल्यू हो जाएगा एफ ए ई, कैल्शियम रख के निकालिए, इसका वैल्यू आ रहा है zero point seven zero seven P L. बात क्लियर हो गया।
नेगेटिव में यानी कॉम्प्रेसिव फोर्स लग रहा है इसमें। अब sigma F X equal to zero करिए। एफ एक्स में कौन लग रहा है? F A C, F A C और कौन लग रहा है? Plus F A E cos forty five degree equal to zero. अब F A C equal to क्या हो जाएगा? A minus F A E cos forty five degree, ठीक है। तो माइनस लग रहा है, यहाँ क्या हो जाएगा? ये एफ ई का वैल्यू पुट कर लीजिए, minus minus zero point seven zero seven P L cos forty five degree, और इसका वैल्यू पुट करिए seven zero seven into five degree, तो ये आ रहा है जीरो पॉइंट फाइव, क्या आ रहा है? Zero point five P L, और इसको लिख सकते हैं पी एल बाई टू। तो एफ ए सी का वैल्यू क्या आ गया आपका? F A C equal to zero point five P L equal to P L by two equal to, और एफ ए सी किसके? एफ सी डी के इक्वल है, तो F C D equal to कितना आ गया? P L by two. P L by two option में है, हाँ फर्स्ट ऑप्शन। ये क्या हो गया? फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो गया। तो पहला क्वेश्चन जो सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब हमको लगता है मेथड ऑफ जॉइंट से उतना कॉन्सेप्ट आपको चाहिए नहीं, अगर क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट भी आएगा तो इसे रूल फॉलो करके निकाल सकते हैं, बेसिक आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और भी क्वेश्चन करेंगे इससे मेथड जॉइंट से, लेकिन जब एग्जाम करीब आएगा, गेट या पीसी कुछ भी एग्जाम क्लियर होगा तो उसमें हम क्या करेंगे, बहुत सारा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उस टाइम, ठीक है। आप भी कुछ क्वेश्चन अपने तरफ से हमको प्रोवाइड करेगा, हम उसको भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो और भी आपको दो क्वेश्चन देते हैं, इसको बना के मतलब कि इसका आंसर बताइएगा, ठीक। और लास्ट में आपको फिर हम चेक करेंगे आप सही आंसर बनाएँ कि नहीं, ठीक है। कमेंट सेक्शन में तो कमेंट करेगा, क्वेश्चन आपको देता हूँ। तो ये रहा question, for the loading of truss shown in the figure the force is member C D. C D find करना आपको, ये वाला, ठीक है। सेम उसी तरह करिएगा, पहले रिएक्शन फाइंड कर लीजिएगा। रिएक्शन फाइंड कर लेंगे तो रिएक्शन तो गिवन नहीं दिया हुआ है, तो सिर्फ इसमें वर्टिकली फोर्स लेंगे, ठीक है। हॉरिजॉन्टल फोर्स पर काम नहीं करना है, जैसे कि यहाँ पर हॉरिजॉन्टल फोर्स नहीं लगाना है, ठीक है। सिर्फ वर्टिकली फोर्स लेना आपको। लेकर क्या करना है, सिमेट्रिक करना है कि, अ, मान लीजिए वी ए प्लस, अ, इसका नेमिंग नहीं दिया ना, A B C, A B C D, एक मिनट रुकिएगा।
ये आपका ई है और ये आपका एफ है, ठीक है। तो अब देखिए, इसलिए हमको देखना पड़ेगा ना, हम डायरेक्ट दे सकते थे, लेकिन आपको फाइंड करना सी डी, ठीक है। तो कौन सा डी होगा इसलिए कंफ्यूजन हो गया, ठीक। तो आपको फाइंड क्या करना है, ये सी डी फाइंड करना है। बात क्लियर हो गया, जो लाइन है सी डी, इस पर कितना फोर्स लग रहा है ये फाइंड करना है आपको। सबसे रिएक्शन फोर्स जैसा बताया आपको, V A plus V F हो गया, ठीक है, इक्वल टू टू किलो न्यूटन हो जाएगा। फिर मोमेंट लगा लेंगे, ठीक है, मोमेंट लगाएंगे तो आपको मतलब कि एम ए से मोमेंट ले लेंगे, ठीक है, चाहे यहाँ से मोमेंट ले लेंगे, डिस्टेंस आपका दिया हुआ है, सेम उसी तरह करके चलेंगे और इसको सॉल्व कर लेंगे। लास्ट में मिलाएंगे कि ऑप्शन क्या होगा, नहीं बनेगा कमेंट करिएगा, अगर आंसर आ गया तो भी कमेंट करिएगा कि आंसर क्या आया इसमें। लास्ट क्वेश्चन ये वाला, इसका भी नेमिंग है A B C D E, ठीक है। फाइंड करना आपको ए ई फाइंड करना है, ए ई क्या होगा। बात क्लियर होगा, क्लियर हो गया। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, कुछ सीख के गए हैं तो पक्का खुशी से कमेंट भी कर दीजिएगा, और चैनल बने रहने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट में हम लोग मेथड ऑफ सेक्शन से क्वेश्चन करेंगे। Thank you.